शिव बाबा याद है ना? इस जन्म में जो सुधरेंगे तो वह सुधार 21 जन्मों तक चलेगा इसलिए यहां ही तुम्हें दैवी गुन धारन करने हैं यह पांच विकार घड़ी घड़ी तुमको सताएंगे तुम जितना पुरुशार्थ करेंगे बाब को याद करने का उतना माया तुमको नीचे गिर जाने की कोशिश करेगी तुम्हारी अवस्था ऐसी मजबूत होने चाहिए जो कोई माया का तुफान हिला न सके फिर बाबा ने कहा अपवित्रता भी अन्यक प्रकार की होती है पाखाने में जाना भी अपवित्र बनना है इसलिए फोरन सनान करना चाहिए किसको दुख दे लड़ना जगडना भी अपवित्र करतव्य हैं। यह सब आदतें तुम्हें मिटानी हैं। अभी तुमको सच्चा सच्चा महानात्मा बनना है। तमो प्रधान बनने से तुम्हारी आयो भी छोटी हो गई और तंद्रूस्ती भी नहीं रही। तो अभी बाप आकर तुमको ब तुम गुप्त कमाई कर रहे हो। तुमको बहुत कमाई करके और बड़ी खुशी से हरशित मुखो यह शरीर छोड़ना है। लेकिन इसके लिए अभी से अवस्था बड़ी मजबूत होनी चाहिए। और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से। मुरली का सार, मीठे ब तो दैवी गुण आते जाएंगे। अब अपनी संभाल करनी है। आसुरी गुणों को निकाल दैवी गुण धारन करने है। प्रश्न आयुश्वान भव का वर्दान मिलते हुए भी बड़ी आयू के लिए कौन सी महनत करनी हैं। उत्तर बडी आयू के लिए तमोप्रधा जितना बाप को याद करेंगे उतना सतो प्रधान बनेंगे और आयू भी बड़ी होगी फिर मृत्यू का डर निकल जाएगा याद से दुख दूर हो जाएंगे तुम फूल बन जाएंगे याद में ही गुप्त कमाई है याद से पाप कट जाते है आत्मा हलकी हो जाती है ओम श्यान्ति मीठे मीठे रुहानी बच्चों प्रती बाप समझा रहे हैं पढ़ा भी रहे हैं क्या समझा रहे हैं मीठे बच्चों तुमको एक तो आयू बड़ी चाहिए क्योंकि तुम्हारी आयू बहुत बड़ी थी 150 वर्ष की आयू थी बड़ी आयू कैसे मिलती है त तमोप्रधान से सतोप्रधान बनने से, जब तुम सतोप्रधान थे तो तुम्हारी आयू बहुत बड़ी थी, अभी तुम उपर चड़ रहे हूँ, जानते हो हम तमोप्रधान बने तो हमारी आयू छोटी हो गई थी, तंदुरुस्ती भी ठीक नहीं थी, बिल्कुल ही रोग बन गए थे यह जीवन पुरानी है नई से भेट की जाती है अभी तुम जानते हो बाप हमको बड़ी आयू बनाने की युकती बताते हैं मीठे मीठे बच्चों मुझे याद करोगे तो तुम जैसे सतोप्रधान थे बड़ी आयू वाले तंद्रूस्त थे ऐसे फिर से बन जा है तुमको तो गैरेंटी मिलती है कि सत्युग में ऐसे अचानक कभी मरेंगे नहीं बाप को याद करते रहेंगे तो आयू बड़ी होगी और सब दुख भी दूर हो जाएंगे कोई भी किस्म का दुख नहीं होगा और तुमको क्या चाहिए तुम कहते हो उच्च पद भी च अब बाप युकती बताते हैं ऐसे करो एम अबजेक्ट सामने हैं तुम ऐसा पद पा सकते हो यहां ही दैविगुन धारन करना है अपने से पूछना है हमारे में कोई अउगुन तो नहीं है अउगुन भी अनेक प्रकार के हैं सिगरेट पीना छीची चीजें खाना यह अउ अउगुन है विकार का जिसको ही बैड करेक्टर कहते हैं बाप कहते हैं तुम विश्यस बन गए हो अब वाइसलस बनने की तुमको युकती बताते हैं इसमें इन विकारों को अउगुनों को छोड़ देना है कभी भी विश्यस नहीं बनना है इस जन्म में जो सुधारेंग तो वह सुधार 21 जन्मों तक चलना है सबसे जरूरी बात है वाइसलस बनना जन्म जन्मांत्र का जो बोज सिर पर चड़ा हुआ है वह योगबल से ही उत्रेगा बच्चे जानते हैं जन्म जन्मांत्र हम विश्यस बने हैं अभी बाप से हम प्रतिग्या करते हैं कि फिर कभी विश्यस नहीं बनेंगे बाप ने कहा है अगर पतित बने तो सोगना दंड भी खाना पड़ेगा और फिर पद भी ब्रष्ट हो जाएगा क्योंकि निंदा कराई न तो गोया उस तरफ विश्यस मनुश्यों की तरफ चला गया ऐसे बहुत चले जाते हैं अर्थात हार खा लेते हैं आगे तुमको पता नहीं था कि यह धंदा विकार का नहीं करना चाहिए कोई कोई अच्छे बच्चे होते हैं कहते हैं हम ब्रह्मचरिये में रहेंगे सन्यासियों को देख समझते हैं पवित्रता अच्छी है पवित्र और अपवित्र दुनिया में अपवित्र तो बहुत रहते हैं पाखाने में जाना भी अपवित्र बनना है इसलिए फोरन सनान करना चाहिए अपवित्रता अनेक प्रकार की होती है किसको दुख देना, लड़ना, जगड़ना भी अपवित्र कर्तव्य है बाप कहते हैं जनम जनमांत्र तो तुमने पाप किया है यह सब आदतें अब मिटानी है अभी तुमको सच्चा सच्चा महान आत्मा बनना है सच्चे सच्चे महान आत्मा तो यह लक्ष्मि नारेजिं ही है और कोई तो यहां बन न सके क्योंकि सब तमो प्रधान है गलानी भी बहुत करते है न उनों को पता नहीं पढ़ता है कि हम क्या करते हैं एक होते हैं गुप्त पाप दूसरे प्रत्यक्ष पाप भी होते हैं यह है ही तमोप्रधान दुनिया बच्चे जानते हैं बाप हमको अभी समझदार बना रहे हैं इसलिए उनको सब याद करते हैं सबसे अच्छी समझ तुमको मिलती है कि पावन बनना है और फिर गुण भी चाहिए देवताओं के आगे जो तुम महिमा गाते आए हो अभी ऐसा तुमको बनना है बाप समझाते हैं मीठे मीठे बच्चों तुम कितने मीठे मीठे गुलगुल फूल थे फिर कांटे बन पड़े हो अब बाप को याद करो तो याद से तुम्हारी आयू बड़ी होगी पाप भी भस्म होंगे सिर से बोज़ा हलका होगा अपनी संभाल करनी है हमारे में क्या-क्या आउगुन है वह निकालने है जैसे नारद का मिसाल है उनको कहा तुम लायक हो उसने देखा कि बरोबर हम लायक नहीं है बाप तुमको उंच बनाते है बाप के तुम बच्चे हो न जैसे कोई का बाप महराजा होता है तो कहेंगे ना हमारा बाबा महराजा है बाबा बहुत सुख देने वाला है जो अच्छे स्वभाव के महराजा होते है उनको कभी क्रोध नहीं आता है अभी तो आइस्ते आइस्ते सबकी कलाएं उतरती गई है सभी अवगुण प्रवेश करते गई है कला कमती होती गई है तमो होते गई है तमो प्रधान की भी जैसे अंत आकर हुई है कितना दुखी हो पड़े है तुमको कितना सहन करना पड़ता है अभी अविनाशी सर्जन दवारा तुम्हारी दवाई हो रही है बाप कहते हैं यह पांच विकार तो घड़ी घड़ी तुमको सताएंगे तुम जितना पुरुशार्थ करेंगे बाप को याद करने का उतना माया तुमको नीचे गिराने की कोशिश करती है तुम्हारी अवस्था ऐसी मजबूत होनी चाहिए जो कोई माया का तुफान हिला न सके रावन कोई और चीज नहीं है वो कोई मनुष्य नहीं है पांच विकारों रुपी रावन कोई माया कहा जाता है आसुरी रावन संप्रदाए तुमको पहचानते ही न यह बीके क्या समझ से हैं रियल्टी में कोई नहीं जानते यह बीके क्यों कहलाते हैं ब्रह्मा किसकी संतान है अभी तुम बच्चे जानते हो हमको वापिस घर जाना है यह बाप बैठ तुम बच्चों को शिक्षा देते हैं आयुश्वान भव धनवान भव तुम्हारी पूरी करते हैं, वर्दान देते हैं, परन्तु सिर्फ वर्दान से काम नहीं होता, मेहनत करनी हैं, हर एक बात समझने की हैं, अपने को राज दिलक देने के अधिकारी बनना है, बाप अधिकारी बनाते हैं, तुम बच्चों को शिक्षा देते हैं, ऐसे ऐसे करो, पहले नंब याद भी wrong है, कहते हैं इश्वर सरव्यापी है, फिर शिव बाबा को याद कैसे करेंगे, शिव के मंदिर में जाकर पूजा करते हैं, तुम पूछो इनका occupation बताओ, तो कहेंगे भगवान सरव्यापी है, पूजा करते हैं, उनसे रहम मांगते हैं, मांगते हुए फिर कोई प तो कला काया ही चट हो जाती है, भगती में कितनी भूले करते हैं, फिर भी भगती से कितना प्यार है, श्रीकृष्ण के लिए कितना निर्जल आधी करते हैं, यहां तुम पढ़ रहे हो और वह भक्त लोग क्या-क्या कड़ते हैं, तुमको अभी हसी आती है, ड्रामा नुस पार भक्ती करते कदम नीचे उतरते आए हैं। उपर तो कोई चड़ ना सके। अभी यह है पुरुषोत्तम संगम युग जिसका कोई को पता नहीं है। अभी तुम पुरुषोत्तम बनने के लिए पुरुषार्थ करते हो। पुरुषोत्तम संगम ना सके। तुम पुरुषार्थ ही करते हो कि हम यह बने। दुनिया में मनुष्य कितने तमोप्रधान बुद्धी हैं। बहुत खौफणाक दुनिया है। जो मनुष्य को नहीं करना चाहिए वह करते हैं। कितना खून डाकादी लगाते हैं। क्या नहीं करते हैं। सो परसंट तमोप्रधान है। अभी तुम फिर सो परसंट सतोप्रधान बन रहे हो। उसके लिए युक्ती बताई है याद की यत्रा। याद सही विकर्म विनाश होंगे। बाप से जाकर मिलेंगे। भगवान बाप आते कैसे हैं। यह भी तुम अब समझ से हो। इस रत में आये हैं। ब्रह्मा के थ्रू सुनाते हैं। जो फिर तुम धारन कर औरों को सुनाते हो। तो दिल होती है डारेक्ट सुनें। बाप के परिवार में जाएं। यहां बाप भी है, मा भी है, बच्चे भी हैं। परिवार में आ जाते हैं। वे तो दुनिया ही आसुरी है। तो आसुरी परिवार से तुम तंग हो जाते हो। इसलिए धंदा दी छोड़कर बाबा के पास refresh होने आते हो यहां रहते भी हैं ब्रहमन तो इस परिवार में आकर बैठते हो घर में जाएंगे तो फिर ऐसा परिवार नहीं होगा वहां तो देहधारी हो जाते उस गौरक धंदे से निकल तुम यहां आते हो अब बाप कहते हैं देहे के सब संबंद छोड़ो होती हैं सब उठाकर खुश्बू लेते हैं अक के फूल को नहीं उठाएंगे तो फूल बनने के लिए पुरुशार्थ करना है इसलिए बाबा भी फूल ले आते हैं ऐसा बनना है घर ग्रिस्त में रहते एक बाप को याद करना है तुम जानते हो यह देहे के संबंदी तो हो जाने हैं तुम यहां गुप्त कमाई कर रहे हो तुमको शरीर छोड़ना है कमाई करके और बहुत खुशी से हर्शित मुखो शरीर छोड़ना है घूमते फिरते भी बाप की याद में रहो तो तुमको कभी ठकावट नहीं होगी बाप की याद में अशरीरी हो कितना भी चक्र लगाओ, भल यहां से नीचे आबू रोड तक चले जाओ, तो भी ठकावट नहीं होगी, पाप कट जाएंगे, हलके हो जाएंगे, तुम बच्चों को कितना फाइदा होता है, और कोई तो जान न सके, सारी दुनिया के मनुष्य पुकारते हैं, पतित पावन, आकर फिर उनको महात्मा कैसे कहेंगे, पतित को फिर माथा थोड़े ही टेका जाता है, माथा पावन की आगे जुकाया जाता है, कन्या का मिसाल, जब विकारी बनती, तो सबके आगे सिर जुकाती है, और फिर पुकारती है, हे पतित पावन आओ, अरे पतित बने ही क्यों, जो फ पिर पुकारना पड़े, सबके शरीर तो विकार की पैदाईस है न, क्योंकि रावन का राज्य है, अभी तुम रावन से निकल आए हो, इसको कहा जाता है पुरुशोत्तम संगम युग, अभी तुम पुरुशार्थ कर रहे हो, राम राज्य में जाने के लिए, सत्युग है राम राज्य, सिर्फ तुम तुम ग्यान देते हो, लायक बनाते हो, कोई का संग ऐसा मिलता है, जो फिर लायक से नालायक बन पड़ते हैं, बाप पावन बनाते हैं, तो अपतित बनना ही नहीं है, जबकि बाप आया है पावन बनाने, माया ऐसी जबरदस्त है, जो पतित बना देती है, हरा देती है, कहते हैं बाबा रक्षा करो, वहा लड़ाई के मैदान में धेर मरते हैं, फिर रक्षा की जाती है क्या, ये माया की गोली, बंदूक की गोली से भी बहुत कड़ी है, काम क चोट खाई गोया उपर से गिरे, सत्युग में सब पवित्र ग्रिस धर्म वाले होते हैं, जिनको देवता कहा जाता है, अभी तुम जानते हो, बाप कैसे आये हैं, कहां रहते हैं, कैसे आकर राज योग सिखाते हैं, दिखलाते हैं, अर्जुन के रत पर बैठ ग्यान दिय फिर उनको सरव्यापी क्यों कहते हैं, बाप जो स्वर्ग की सापना करते हैं, उन्हें ही भूल गए हैं, अभी वह स्विम अपना परीचे देते हैं, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मोर्निंग, रु रुहानी बच्चों को नमसे, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमसे, नमसे, गुड मॉर्निंग, धारना के लिए मुख्ये सार, पहली पुइंट, महानात्म बनने के लिए, अपवित्रता की जो भी गंदी आदते हैं, वह मिटा देनी हैं, दुख देना, लड़ना जगडना, ये सब अपवित्र करतव्य हैं, जो तुम्हें नहीं करने हैं, अपने आब को राजसिलक देने का अधिकारी बनाना है, दूसरी पॉइंट, बुद्धी को सब गोरक धंदों से, देहधारियों से निकाल, खुश्बुदार फूल बनना है, गुप्त कम जमा करने के लिए, चलते फिरते अशरीरी रहने का अभ्यास करना है, वर्दान, अपने शुब चिंतन की शक्ती से, आत्माओं को चिंता मुक्त बनाने वाली, शुब चिंतक मनी भव, अपने शुब चिंतन की शक्ती से, आत्माओं को चिंता मुक्त बनाने वाली, शुब आज के विश्व में सब आत्मय चिन्ता मनी हैं। उन चिन्ता मनियों को आप शुब चिन्तक मनियां अपने शुब चिन्तन की शक्ति धवारा परिवर्तन कर सकते हो। जैसे सूरे की किरने दूर दूर तक अंधकार मिटाती हैं। ऐसे आप शुब चिन्तक मनियों की शुब संकल्प रूपी चमक वा किरने विश्व में चारों और फैल रही हैं। इसलिए समझ से हैं कि कोई स्प्रीच्वल लाइट गुपत रूप में अपना कारे कर रही हैं। यह टचिंग अभी शुरू हुई हैं। आखरीन ढूंडते ढूंडते सान पर पहुँच जाएंगे। स्लोगन बाप दादा के डारेक्शन को क्लियर कैच करने के लिए मन बुद्धी की लाइन को क्लियर रखो। आज हम धर्म और कर्म से जुड़े बहुत गहरे राज जान तो विशेस ज्यानमोती को सुनने के लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें।